अध्यक्षा जी आज दो दो विदेशी सीमाओं से गिरा उत्राखंड देव भूमी के साथ साथ बीर भूमी है यह औस तन एक परवार से एक व्यक्ति सेना में भरती होकर जहां राष्ट की सीमाओं पर अपनी कुर्वानी को देता है वहाँ दूसरी पंक्ति में उसकी मा बहने भी सेनिक की तरह देश वक्ति का अन्यने राष्ट वक्ति का प्रमान देती है चाहे देश की आजादी से पहले हो चाहे देश की आजादी के बाद वहाँ चाहे चंदरशेखर आजाद हो चाहे शुबाशन बोज उनके कैम्प हमेशा लगा करते थे और हर परिवार से एक व्यक्ति सेना में भर्ति होकर राज्ट की सिमाव पर अपनी कुर्बानी देता है अध्यक्साद जी पेशवरकांड का मानायक बेशन सिंग अड़वाली हो और चाहे 1912,1965 और 1901 का युद्ध हो चाहे कारगिल का युद्ध हो और चाहे मुंबई के ताज होटल पर आतंकी वादियों का निशाना हो चाहे गुजरात के अक्षरदहम का विशय हो चाहे धंतवा जी की है मैं समझता हूँ अध्यक्साद जी मैं अभी कुछ दिन पहले यूर्योपी देशों की यात्रा पर था नायक दर्वान सिंग नेगी और रैफल में गवर सिंग नेगी को फ्रांस में अद्वुत विर्ता के लिए विक्टोरिया क्रास से समानित किया गया ये तने न हारतिय और उत्राखंड के बीर सहनिकों की गाथा दर्ज है अध्यक्षाजी मेरा ये कहना है जिस शेत्र में ऐसे सपूत जिनकी धमनेओं में देश वक्ति का खून बैता हो जो कहते हों युगों-युगों से यही हमारी बनी वी परिपाटी है खून दिया है मगर नहीं के लिए गाउं और पूरा हिमाले चेत्र में ऐसे वीर पूर्चों को निशुल्क प्रशिक्षन चेना में और अर्द सहनिक बलोबे हर हालत में होना चाहिए मैं सरकार से पुरजूर मांग करता हूं कि उत्राखंड और हिमाले चेत्र के जितने भी ऐसे वीर नौजवान है उन्हें अस्थानों पर प्रशिक्षन दे करके जहां बेरोजगारी दूर होगी जहां जो गाउं खाली हो रहे हैं वो पलाइन रुकेगा वहां राष्ट को ऐसे राष्ट भक्त ऐसे नौजवान मिलेंगे जो वीरता को शिखरता तक पहुंचाएंगे और मैं यहीं मांग क आउ धने बाद